दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan के साथ मैं उर्मिलेश। क्या हम किसी ऐसे समाज की कल्पना कर सकते हैं जहां लोगों का एक समूह अपने आराध्य देवी देवता के नाम पर हिंसा करता हो, लोगों के खिलाफ शत्रुता का इजहार करता हो, हिंसा करता हो, एक दूसरे को मारने पीटने और समाज में अशांति पैदा करने की कोशिश करता हो? लेकिन अपने देश में हो रहा है और आज से नहीं हो रहा है, काफी वर्षों से हो रहा है। इस वर्ष भी हो गया। जी हां, मैं रामनवमी की बात कर रहा हूं। रामनवमी हमारे समाज में, खासकर हिंदी हार्टलैंड में, हमें बचपन की कहानियां याद हैं, हमें बचपन की स्मृतियां हैं कि बच्चों को हम घर में अगल-बगल के पड़ोस में हम देखते थे कि चाहे जिस बिरादरी के, जिस धर्म के भी लोग हों, यहाँ तक कि मुस्लिम कम्युनिटी के भी जो लड़के होते थे वो हिंदू कम्युनिटी के घरों में आकर के और पूरी और बखीर आमतौर पे ईस्टर्न यूपी में खूब खाते थे। और पूरी भी बनती थी रामनवमी के दिन, दाल भरी हुई, और बखीर बनती थी जो गुड़ की, और क्या आनंद होता था। कहीं कोई क्लैश नहीं, कहीं कोई कष्ट नहीं, कहीं कोई झगड़े नहीं। एक वो भी दौर था। लेकिन पिछले कुछ दशकों से ये देखा जा रहा है, और बिहार, झारखंड, झारखंड जो बाद में बना, उत्तर प्रदेश के कुछ हलकों में ये शुरुआत हुई थी। जब शुरुआत हुई तो उन स्थानों पर कुछ खास दलों को बाद के दिनों में चुनावी सफलता मिलती नजर आई। आज स्थिति यह है कि पूरे देश के कई राज्यों में अब रामनवमी के दिन अक्सर क्लैश होने लगे हैं। पहले रामनवमी के नाम पर जुलूस नहीं निकाले जाते थे, लोग पूजा करते थे, लोग अर्चना करते थे, लोग, लोग अपने आराध्य को याद करते थे, खूब बढ़िया प्रसाद बनता था, घरों में पकवान बनता था और लोग खाते थे। लेकिन बाद में जुलूस निकलने लगे, बड़े-बड़े जुलूस, और इस बार भी जुलूस निकला। और मेरे पास जो खबर है, जो मैंने मीडिया के डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पर जो कुछ छपा है और जो मैंने अपने संपर्कों से इकट्ठा किया है, कि देश के चार नहीं, देश के आठ राज्यों में 30 मार्च या उसके बाद, रामनवमी का दिन 30 मार्च को था, थर्सडे, बुधवार, गुरुवार, उस दिन या उसके बाद जिन राज्यों में हिंसा की खबरें मिली हैं, तनाव की खबरें मिली हैं, उपद्रव की खबरें मिली हैं, वे राज्य हैं महाराष्ट्र, बिहार, बंगाल, गुजरात, कर्नाटक, झारखंड, तेलंगाना और कुछ हद तक उत्तर प्रदेश में भी, खासकर कुछ हलकों में, बहुत कम हलकों में इस बार। लेकिन महाराष्ट्र में औरंगाबाद का इलाका, संभाजी राव नगर जिसको आप कहते हैं, मलाड का इलाका, जलगांव का इलाका और बंगाल में हावड़ा और डलखोला का इलाका, हावड़ा का काजीपाड़ा खास तौर पे, वहाँ तो एक आदमी की मौत भी हुई हुई है डल डलखोला में। बड़ोदरा में, गुजरात में काफ़ी तनाव रहा है, कर्नाटक में हसन में, उत्तर प्रदेश के लखनऊ के जानकीपुरम थाना क्षेत्र में कुछ तनाव की खबरें मिली हैं। बिहार में सासाराम, नालंदा, मधुबनी, मुंगेर, इन इलाकों में तनाव की खबरें मिली हैं। लेकिन सबसे अधिक जो तनावपूर्ण स्थिति रही है वो दोस्तों सासाराम, नालंदा, नालंदा के भी खासकर बिहार शरीफ में, जहां दंगों का पुराना इतिहास है। मैंने स्वयं वहां एक दंगे को कवर किया है रिपोर्टर के तौर पे, जब मैं नवभारत टाइम्स के लिए काम करता था, तो वहां पर हिस्ट्री है कम्युनल राइट्स की। इसके अलावा तेलंगाना, पहले कर्नाटक में दक्षिण का एक राज्य कर्नाटक था जहां पर communal tension, communal spread, I mean आमतौर पे झगड़े झुगड़ी जितने होते थे, क्लैशेज होते थे, इनको इनको खासकर तटीय क्षेत्र में काफ़ी उसका असर दिखाई देता था और इसका फायदा एक राजनीतिक दल को मिला जो कर्नाटक में जो पहले नहीं था उसकी स्थिति बड़ी ताकत के साथ उभर कर सामने आई। तो अभी तेलंगाना में भी कर्नाटक की तरह वहां भी तनाव बढ़ता जा रहा है। अभी पता चला है, कुछ ही देर पहले की बात है, टी राजा सिंह, टी राजा सिंह भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता तेलंगाना स्टेट के रहे हैं, वो विधायक भी हैं और उनको सस्पेंड किया जा चुका है, यानी सस्पेंडेड एमएलए हैं। उन पर कई मुकदमे हैं, अभी फिर से उन पर मुकदमा दायर किया गया है कम्युनल टेंशन के लिए। और टी राजा सिंह को जुलूस, रामनवमी के नाम पर जो जुलूस था उसमें हेट स्पीच देते हुए पाया गया और हैदराबाद की पुलिस ने उनके खिलाफ कार्रवाई की शुरुआत कर दी है। एफआईआर वगैरह हुआ है, शिकायतें की गई हैं, अब देखना है कि आगे क्या होता है। तो तेलंगाना में चूंकि आप जानते हैं कि इलेक्शन भी होने वाला है और भारतीय जनता पार्टी और टीआरएस जो अब बीआरएस बन चुकी है, उन दोनों के बीच काफी गुत्थम गुत्थी है। तो वहां भी टी राजा सिंह नाम के जो नेता उसके हैं भारतीय जनता पार्टी के, वो काफ़ी अग्निवर्षी हैं और हेट स्पीच के लिए, उटपटांग बयानों के लिए काफ़ी चर्चित हैं। अब हम चर्चित ही कहेंगे और क्या कहेंगे।
बिहार में इसी तरह से कई एमपी एमएलए को देखा गया कि वो घोड़े पर सवार होकर और तलवारें लहराते हुए, खासकर मधुबनी दरभंगा के इलाके में कुछ एक लोगों को देखा गया कि तलवारें लहराते हुए इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव घोड़े पर चढ़कर वो घूम रहे थे और नारे लगवा रहे थे, नारे लगा रहे थे। अब सवाल यह है कि अपने भगवान, अपने आराध्य की पूजा करनी है, उनको याद करना है। अगर याद करना है अपने आराध्य को तो वायलेंस क्यों, हिंसा क्यों, तनाव क्यों, यह मुझे नहीं समझ में आता। मैं इसीलिए शुरुआत में मैंने कहा कि दुनिया के किस हिस्से में लोग अपने आराध्य के नाम पर हिंसा करते हैं या हिंसा का माहौल बनाते हैं, समाज में तनाव पैदा करते हैं, उपद्रव करते हैं। यह आस्था का प्रश्न है और आस्था और विश्वास, सद्भाव या अपने देवता, अपने दिव्य शक्ति जो भी हो, जो भी आप कह लीजिए, उसके प्रति जो भी श्रद्धा आपकी है, क्या वो दूसरों को मारने पीटने से, दूसरों को तनाव में डालने से या दो समूहों में आपस में क्लैश करने से, चाहे उधर का समूह हो चाहे इधर का समूह हो, हम किसी एक समुदाय की बात नहीं कर रहे हैं। क्या त्योहार के मौके पर ये जो सिलसिला अपने उत्तर भारत पे खास तौर पे है और जिसका जहरीला असर अब दक्षिण के भी दो राज्यों में हम देख रहे हैं, क्या ये स्थिति सही है? क्या ये स्थिति को सामान्य कहा जा सकता है? भारतीय जनता पार्टी के नेता अब तक बहुत चालाकी से एक बयान देते रहे हैं कि जिन राज्यों में भारतीय जनता पार्टी शासन में होती है वहाँ दंगे नहीं होते। अब उनका दावा ऐसा होता रहा है, जबकि हमने देखा है कि भारतीय जनता पार्टी के शासन वाली जो सरकारें हैं, माने राज्य हैं, जहाँ उनका शासन है, वहाँ एक से बढ़कर एक दंगे हुए हैं। और इसमें विकास का पूरे देश के लिए जो मॉडल बताया गया था 2012, 13, 14 के बीच में गुजरात, वहाँ का उदाहरण सबके सामने है। लेकिन फिर भी न जाने क्यों बयान दिया जाता रहा है कि विपक्ष की जो सरकारें हैं वो कम्युनल राइट को कंट्रोल नहीं कर पाती हैं, बीजेपी जो है कंट्रोल कर लेती है। तो अगर कंट्रोल कर लेती है तो इस बार बड़ोदरा में क्या हुआ? बड़ोदरा में क्यों हो गया? इस बार महाराष्ट्र के संभाजी नगर, यानी औरंगाबाद पुराना नाम है, अभी नया नाम उसका रखा गया है संभाजी राव नगर, वहाँ क्यों हो गया?
अभी वहाँ भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना शिंदे ग्रुप की सरकार है। तो ये जो पहलू उभर कर सामने आ रहा है, और भी कई स्टेट हैं, आई मीन आप देख लीजिए, जैसे जैसे आप आ, जिन स्टेट की आप चर्चा कर रहे हैं उसमें हम भूल रहे हैं एक स्टेट को, कर्नाटक। वहाँ के हसन के इलाके में भी तनाव बताया जाता है, हालाँकि बहुत ज़्यादा नहीं है। चुनाव का मौका है, चुनाव का मौसम है कर्नाटक में, अब वहाँ दूसरे ढंग का पोलराइजेशन किया जा रहा है। लेकिन राम के नाम पर ये जो स्थितियाँ पैदा की गई हैं 2023 में, मैं समझता हूँ कि इसके पीछे सुनियोजित योजना है, राजनीति है, चुनाव है और चुनाव में फायदा उठाने की कोशिश है। बिहार स्टेट में आमतौर पे माना जा रहा था कि जब से आरजेडी और जेडीयू की सरकार गठबंधन की आई है, कांग्रेस भी गठबंधन में है, तब से कम्युनल टेंशन्स या कम्युनल राइट्स या कम्युनल क्लैशेस जो हैं वो नहीं हो रहे हैं। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि चुनाव तो अभी दूर है और बिहार का अपना चुनाव 2025 में है लोकसभा के बाद, लेकिन वहाँ अभी से पोलराइजेशन की राजनीति जो है उसकी पूरी योजना बनाई जा रही है। सासाराम जैसी जगह पे भयानक स्थिति पैदा हुई। एक जमाने में कहा जाता था कि कश्मीर जो है कांग्रेस रिजीम के दौरान जो कांग्रेस की सरकार थी, यूनाइटेड फ्रंट की सरकार थी, या जो भी पहले की सरकारें थी, उन्होंने भारत में एक अशांत क्षेत्र पैदा कर दिया है कश्मीर के नाम पर। अक्सर वहाँ दंगे होते हैं, अक्सर वहाँ अशांति होती है, सिक्योरिटी फोर्सेस को डिप्यूट करना पड़ता है, इंटरनेट बंद करना पड़ता है। लेकिन जब 370 खत्म किया गया कश्मीर से, तो दावा किया गया कि कश्मीर को बिल्कुल शांत कर लिया गया है, अब कश्मीर में कुछ भी ऐसा नहीं होने जा रहा है। यह अलग बात है कि अभी भी कश्मीर में अशांति का दौर जारी है, लेकिन दावा किया गया था। लेकिन दोस्तों, पूरे देश को कश्मीर जैसा बनाया जा रहा है आज। सासाराम जैसे इलाके में, नालंदा के बिहार शरीफ जैसे इलाके में इंटरनेट को डिस्कनेक्ट किया जा रहा है, इंटरनेट को शटडाउन किया जा रहा है। क्या कभी बिहार यूपी में कभी सुना गया था कि इंटरनेट डाउन कर दिया जाएगा, इंटरनेट का इस्तेमाल लोग नहीं कर पाएँगे? यह केवल कश्मीर में सुना जाता था। तो जिस कश्मीर को बेहतर बनाने की, शांत बनाने की, सहज बनाने की इतनी दावेदारी भारतीय जनता पार्टी की सरकार द्वारा की गई थी, अब देश के अलग-अलग हिस्सों में टुकड़े टुकड़ों में कश्मीर क्रिएट किया जा रहा है, कश्मीर जैसा माहौल बनाया जा रहा है। ये किस लिए, ये किसके लिए? क्या ये देश के फायदे में है? क्या ये समाज के फायदे में है? या किसी राजनीति के फायदे में है? मुझे लगता है कि ये गंभीर विषय है और इस पर सोचने की जरूरत है।
जिस तरह रामनवमी के जुलूस में उपद्रवकारी नारे लगाए गए, और दोस्तों याद रखिए, जुलूस में एक जगह राम के नाम पर जुलूस जो निकाला गया उसमें नाथूराम गोडसे, महात्मा गांधी के हत्यारे की बड़ी तस्वीर लेकर रामनवमी का जुलूस निकला। तो क्या माना जाए कि राम और नाथूराम दोनों में क्या समानता है? सिर्फ यही कि उसके नाम में भी राम लगा है, नाथूराम गोडसे। कितनी हैरान करने वाली बात है कि जिस राम को हम पूजते हैं, भारत के हिंदू समाज का एक बड़ा हिस्सा जो आस्तिक है वो राम में श्रद्धा करता है, राम को पूजता है, भगवान के रूप में उनको मानता है, लेकिन उस दिन महात्मा गांधी के हत्यारे की तस्वीर को लेकर जुलूस निकाला जाता है और उसकी तस्वीरें छपती हैं, सोशल मीडिया पर वायरल है तस्वीर। ये कौन कर रहा है? कौन लोग हैं जो नाथूराम गोडसे को राम की याद में निकाले जाने वाली निकाले जाने वाले जुलूस में, झलकियों में शामिल करने का दुस्साहस कर रहे हैं? और उनके संरक्षक संरक्षक इस मसले पर खामोश हैं। तो दोस्तों, आज हमारी पहली स्टोरी ये रही और दूसरी स्टोरी एक बहुत छोटी सी, राहुल गांधी के बंगला खाली कराने के नोटिस पर राहुल गांधी को पहले सीजेएम कोर्ट जो है, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के कोर्ट से जजमेंट आया। जजमेंट को स्थगित कर दिया गया, उनकी सजा को उस कुछ समय के लिए, तीस दिन के लिए। लेकिन कुछ ही घंटे के अंदर लोकसभा सेक्रेटेरिएट ने उनका, उनकी सदस्यता को खत्म कर दिया। चलो, सदस्यता खत्म हो गई। सदस्यता खत्म होने के कुछ ही देर के बाद उनको बंगला खाली कराने का आदेश जारी कर दिया गया, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। और क्या कहा गया? कहा यह गया कि चूंकि अब ये एमपी नहीं है इसलिए बंगला इनका नहीं रह सकता। कोई टाइम नहीं दिया गया, थोड़ा सा वक्त दिया गया। उन्होंने स्वयं कह दिया कि हम अमुक तारीख को खाली कर देंगे बंगला, राहुल गांधी ने। लेकिन दोस्तों, जो लोग चार-चार साल से एमपी नहीं हैं, चार-चार साल से, चार दिन से नहीं, चार घंटे से नहीं, चार-चार साल से जो लोग मेंबर ऑफ पार्लियामेंट में नहीं हैं, न तो राज्यसभा में है न तो लोकसभा में है, उनके बंगले भी बरकरार हैं। क्या गुण है?
क्या ऐसा प्रावधान है? आखिर उसमें क्या सुरखाब के पर लगे हैं कि उनके लिए कानून दूसरा है, राहुल गांधी के लिए दूसरा है? आदरणीय लाल कृष्ण आडवाणी जी भारत के गृह मंत्री रहे हैं, उप प्रधानमंत्री रहे हैं। वो बाकायदे पृथ्वीराज रोड पर अपने बंगले में बने हुए हैं। न तो वो लोकसभा के मेंबर हैं, न तो राज्यसभा के मेंबर हैं। जब पता किया तो पता चला कि सिक्योरिटी रीजन से उनको बंगले में रखा गया है। तो क्या सिक्योरिटी रीजन, सिक्योरिटी कंसर्न क्या उस राहुल गांधी पर नहीं है जिसके पिता का, जिसे कि, जिसके पिता का कत्लेआम किया आतंकवादियों ने, जिसकी दादी को खत्म कर दिया आतंकवादियों ने, जिनके पूरे परिवार पर आतंकी हमलों का इतिहास रहा है? क्या उस राहुल गांधी को कोई खतरा नहीं है, कोई कंसर्न उनकी सिक्योरिटी का नहीं है? वो भी तो जेड प्लस में है। हम मकान देने का की पैरवी नहीं कर रहे हैं किसी को भी, जो लोकसभा का नहीं है, राज्यसभा का नहीं है मेंबर। लेकिन सवाल इस बात का है कि यह पैमाना सबके लिए बराबर होना चाहिए। और तो और मुरली मनोहर जोशी के पास मकान है, हमारे प्रेस क्लब की जो बिल्डिंग है उसके सामने है। कई लोग हैं, छह सात लोग ऐसे हैं, कांग्रेस के भी हैं, गुलाम नबी आजाद जो पहले कांग्रेस में हुआ करते थे, अब वो कांग्रेस छोड़ चुके हैं। तो कांग्रेस छोड़ चुके हैं तो थोड़ा प्रिय हो गए हैं शासन को, मौजूदा सत्ताधारी दल को, उनके पास भी है। और भी कई एमपीज हैं, मैं नाम ले सकता हूं कईयों का, लेकिन नाम लेने से कोई खास बात नहीं होगी। अब जैसे उदाहरण के तौर पे मायावती जी के पास भी एक है एकोमोडेशन, इसके अलावा भी और लोग हैं, भारतीय जनता पार्टी के एक पूर्व राज, राज्य मंत्री के पास है। तो ये जो अलग-अलग पैमाने हैं बंगला रखने, बंगला खाली कराने के, मुझे लगता है कि ये पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में और पार्लियामेंट की प्रैक्टिस जो होनी चाहिए, जो पार्लियामेंट्री रूल्स को लागू करने की, की का तौर तरीका होना चाहिए, उसमें खलल है, उसमें व्यवधान है। कानून सबके लिए एक जैसा होना चाहिए था। राहुल गांधी पर ही क्यों इतना जोर है कि उनको बंगला खाली करा दिया जाए? अगर उनको खाली कराया जाता है तो सबको खाली खाली कराया जाना चाहिए। तो इतनी नियत में खोट जो है वह लोकतंत्र में ठीक नहीं है, क्योंकि जनता सब देख रही होती है और ये, ये रिकॉर्ड पर जाता है और इसे कोई अप्रिसिएट नहीं करेगा। जो भी लोकतंत्र को पसंद करने वाला व्यक्ति है, जो भी कानून के शासन को पसंद करने वाला व्यक्ति है। तो आज बस दोस्तों इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।